फ्रेंड्स वागत है आपका मेरे चैनल गौरफजोन 01 में तो आज की वीडियो भी डॉक ब्रीड्स पर हैं देखें आज की जू डॉक ब्रीड है वो मेरी फेवरेट पर्सनल फेवरेट है आज इस दुनिया में इस देखें कितनी टाइप्स की डॉक ब्रीड है इसे देखें कि और शेंट ब्रीड के बलेड़न Jackson फर्सनड तो गोल्डन रेट्रीवर लाड़ड़ूध्रारीवर रैडिवर हốngस्ट कीज और सेंट बरनाड ब्लाक जर्मन शाफ़र्ड eccis कितना सहीं लगब भी देखना सेंट बər्नाड के बाद यह एक black German look देकिंगे इसके कितनी सही है नॉर्मल जो हमें black and tan color में German देखने को मिल जाता है कहीं पे भी यह देखिए long coat है यह एक चाव-चाव black color चाव डेखने को मिलता है वैसे इस color में जायते हैं हमें चाव-चाव देखते हैं जो browns है लेकिन आज हम बात करने वाले American Bully की眉डे जो Romeo वह बहुती शांत और attractive Dog आगड़ और Hai ऐह कुछ सांतने की बार्वार आजिसे काफिसाइए अरने और लांगें यह तो बोला तोड़ा साब बीच में और ये हैं इसके saiz pocket size classic extended extreme and xl xl सब से बड़ा होता है ये देखिये इनका जो ये ट्राइक कलर है ये मेरे कुछ बहुत बड़ी अलगता है वैसे यह देखिये एक और ट्राइकलर अमेरिकन बुली यह जो नॉर्मल हमें देखने को मिल जाता है काफी सारी जगाओं पर यह यह एक्जॉटिक बुली है यह इसकी कीमत डेड़ लाख तक भी हो सकती है इंडिया में यह वेनम और ओमेगा दोनों ही बहुत बढ़िया है वह हैं और यह एक्सल साइज जो अमेरिक तरीक के उतने खड़े होने के यह देखिए आप इनको पॉज करके देख सकते हैं वीडियो को यह वही उनके साइज पॉकेट स्टेंडर क्लासिक और वह एक्स एक्सल और यह स्टेंडर बुली यह पॉकेट साइज और जैसे कि मैं क्या रहा था काफी सारे अलग कलर्स यह पॉकेट से लग रहा है यह फिर से उसके साइस बताने के लिए माइक्रो यह माइक्रो जो मैक्रो एक्सवाटिक हो बहुत ही होता है यह देखेंड पेटबुल अब जो फोटो यह देखिए यह होते हैं वो ट्रेनर जिनके वज़से पिटबुल की नाम जो है खराब हो है यतना खतरनाक बना लेते हैं तिम भीकार बना देते हैं ब्रीड और ब्रीड को इनको पालना नहीं आता फिर भी एक ऐगले लेते हैं जिसको फाले सकते हैं मतलब भीटबुल है यह जहां तक मैं जानता हूं कि ब्रीड को यह बहुत अच्छे फ्रेंड़ली डॉ demokrat बन सकते हैं family dog बन सकते हैं बहुत अच्छे लेकिन यह लोगों को रखने का तरीका ही नहीं है यह देखिए यह इतनी सारी cattle cows के बीच में हैं यह कुछ नहीं कहा रहा है इनको बलकि खड़ा है और यह यह है American Staffordshire Terrier यह भी मैं आपको बताना चाहरा था कि यह जो American Pitbull और बुली हैं उनसे अलग एक ब्रीड आती है American Staffordshire Terrier और अब देखने यह होता है American बुली और अमेरिकन Staffordshire और पिट बुल में फरक इसको पॉस करके देखना बड़ी ध्यान से इनके खड़ी होने के स्टाइल इनका फेस थोड़ा अलग होता है American Pitbull से यह देखिए ध्यान से देखिए इस ब्रीड को यह बहुत यह बहुत अची ब्रीड है जो यह यह भी एक चलो अभी यहाँ पर आज इस वीडियो को खतम करते हैं हसकी के साथ थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो तो यह शेयर करो लाइक करो कमेंट करो और सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को निच्छ दियेगा गंटा गंटे को बहुत यह लेट होगा सब